तो बात कि जाए इमाम-ul-hak की तो उन्होंने अभी ऐसा कार्णामा सर इंजम देगी देदिया है जो के बड़े-बड़े प्लेयर जार इंजम ना देपाए पाकिसान की तरफ से यानिके सही दनवाट यासे प्लेयर भी ना कर पाए तो कौन सब्सक्राइब ने या जो मैं आपको बताऊंगा इसे पहले कर आपने सब्सक्राइब कर दो बेल आइकन पर प्रेस कर दें पाकि आपके आपको आप वीडियो मिलती रहें पाकिसन टीम के ओपनर इमाम-ul-hak अब तक साथ अफरीका के खिलाफ एक सीरीज के अंदर 263 रंज बना चुके हैं कौमी टीम के ओपनर इमाम-ul-hak अब्रीका के खिलाफ के खिलाफ मंडे सीरीज का अगाज 66 रंज की हुंदा इनिंग से किया और फिर तीसरे वंडे में एक सो एक रंज की शांदार बैटिंग करने के बाद चौते मंडे के अंदर भी उन्होंने 31 रंज दाग दिये इस सीरीज में हम अपने मजमुई 50 स्कोर करने के ददाद 3 कर ली है जो कि कि किसी भी पाकिसानी बलेबास के जाना तो जिनुबी अफरीका में एक ही मंडे सीरीज करने का मुका मिला है ताहम इन में से कोई भी वहां एक सीरीज में दो से ज्यादा मरतबा 50 प्लस स्कोर नहीं बना सका प्रोटिस के देश में एक मंडे सीरीज में 250 स्कोर करने का रिकार्ड भी महज चार पाकिसानी बलेबासों यानिके मिस बाउल हक मुहमद यूसफ मुहमद अफीज और इजाजामत के पास है इमामुलाक अब तक सीरीज में 65 की एवरेट से 263 रन स्कोर कर चुके हैं जिन में 1 सेंचरी और 29 सेंचरीयां शामल हैं ये किसी भी पाकिसानी बलेबास की जनब से जिनुबी फ्रीकी सर्जमीन पर वंडे सीरीज में बनाएका सब से ज्यादा रन्स हैं इससे कबल साबक कप्तान मुहमद यूसफ ने 2007 के अंदर जिनुबी फ्रीका के दरांट पांच वंडे मैचिस की सीरीज में 250 प्लस स्कोर करने की मतलब से 245 रन्स स्कोर किये हैं इमामुलाक बहुत अच्छे बैट्समेर हैं बहुत अच्छे ऑपनर मि पाकिसन टीम को आमिंगामर में क्या करते हैं